Hello students, I am Dr.Raju Sharma. आज हम अध्ययन करेंगे प्रवाल द्वीप का। प्रवाल अपने शरीर और आकार में एक विचित्र प्रकार के जीव हैं जो उष्ण समुद्र में पाए जाते हैं। वैसे तो समुद्र में असंख्य प्रकार के जीव पाए जाते हैं, लेकिन उन जीवों में कुछ ऐसे जीव हैं जो समुद्र में विशिष्ट प्रकार की रचना करते हैं। इन्हीं में से एक प्रवाल जीव हैं। प्रवाल को मूंगे के नाम से भी पुकारा जाता है। इनका शरीर चूना डोलोमाइट से युक्त और स्पंज के सदृश होता है। ये अधिकांशतः उष्ण समुद्रों की देन है। उष्ण समुद्रों के जल में चूने की मात्रा अधिक होने से इनका संपूर्ण शरीर चूने से युक्त होता है। इन जीवों का मुख्य भोजन चूना और चूना युक्त पदार्थ हैं। जब ये जीव हजारों वर्षों तक झुंडों के रूप में रहते हैं और समुद्री तल में घटबढ़ और रासायनिक परिवर्तन के फलस्वरूप जब इनके समूचे ढेर ठोस और कड़ी चट्टान के रूप में परिवर्तित हो जाते हैं तो वो मूंगे की भित्ति का रूप धारण कर लेते हैं। प्रवाल अपनी रचना में दो प्रकार के होते हैं। पहले संयुक्त प्रवाल जो झुंड के रूप में रहते हैं और दूसरे प्रकार का प्रवाल एक सरल प्रवाल के रूप में जाना जाता है। यह प्रवाल अपनी भित्ति के निर्माण के समय अन्य कीड़ों का भी सहयोग लेते हैं। ये प्रवाल प्राय अकेले ही अपना जीवन पूरा करते हैं। प्रवाल के विकास हेतु कई भौगोलिक परिस्थितियां होना आवश्यक है, जैसे प्रवाल उष्ण समुद्री जल का जीव है, जिसका तापमान अड़सठ डिग्री से सत्तर डिग्री फ़ारेनहाइट के लगभग होना चाहिए। इस जीव का उत्पन्न क्षेत्र 30 डिग्री उत्तर से 30 डिग्री दक्षिणी अक्षांश तक रहता है, जहां पर ये भली भांति उत्पन्न होते रहते हैं। केवल बरमूदा द्वीप ही एक ऐसा द्वीप है जो 30 डिग्री उत्तरी अक्षांश में स्थित है। वहां पर इसके लिए भौगोलिक परिस्थितियां अनुकूल होने से इनका जन्म और संख्या अधिक पाई जाती है। प्रवाल समुद्र में 200 से 250 फीट की गहराई पर सरलता से पनपता है, क्योंकि अधिक ऊंचाई पर ठंडा जल पाया जाता है जो इनके लिए अनुकूल नहीं होता। जिन महासागरों में जल की लवणता अधिक पाई जाती है, वहां चूने की मात्रा कम होती है, जबकि चूना प्रवाल जीवों के भोजन का मुख्य आधार है। इसलिए अधिक लवणता युक्त महासागरों में प्रवाल जीवों की संख्या नहीं के बराबर होती है। महासागरों में नदियों द्वारा लाई गई मिट्टी तलछट के रूप में जमा होती रहती है। यह तलछट प्रवाल जीवों के लिए अत्यंत हानिकारक होती है, क्योंकि ये उनके मुंह में भर जाती है। तलछट के कारण समुद्र का पानी गंदा हो जाता है। तलछट के कारण सूर्य की किरणें प्रवाल जीव तक नहीं पहुंच पाती और प्रवाल जीव मर जाते हैं। तलछट प्रवाल के घरों को भी हानि पहुंचाती है। महासागरों में तरंगें और धाराएं प्रवाल जीवों के लिए लाभदायक होती हैं। प्रवाल जीवों के विकास में विशेष रूप से लाभ पहुंचाने वाले बड़े-बड़े अंतःसागरीय चबूतरे होते हैं, जो कि प्रवाल को घरौंदे बनाने में सुविधाजनक सिद्ध होते हैं।
प्रवाल जीवों के लिए ताजा जल हानिकारक होता है। अधिकांशतः नदियों के मुहानों पर ताजा जल बहुलता के साथ बहने से प्रवाल अपनी भित्तियों के जो जो भित्ति, प्रवाल अपनी जो भित्तियां हैं उनको मुहाने से दूर हटकर बनाते हैं। प्रवाल जीवों पर हवा की बहती हुई प्रकृति का भी प्रभाव पड़ता है। पूर्वी तट पर इन पवनों का प्रभाव न्यून होने के कारण अधिकांशतः प्रवाल भित्तियां महाद्वीपों के पूर्वी भाग में पाई जाती हैं। इसके अलावा पूर्वी तटों पर गर्म धाराएं भी बहती हैं। प्रवाल भित्तियां कई प्रकार की होती हैं, जैसे तटीय प्रवाल भित्ति या अनुतट प्रवाल भित्ति, दूसरी परातट या अवरोधक प्रवाल भित्ति, तीसरी वलयाकार वलयाकार प्रवाल भित्ति या एटोल और चौथी प्रवाल द्वीप। तो पहली है तटीय प्रवाल भित्ति। तटीय प्रवाल भित्ति महाद्वीपों द्वीपों के पास स्थित होती है। इन भित्तियों की रचना महासागर के नीचे सदैव जल में डूबी रहती है। इन भित्तियों के ऊपरी भाग की रचना सदैव ऊबड़ खाबड़ होती है। इनका उत्तम विकास संकरे प्रायद्वीप अथवा द्वीपों के सहारे अधिक होता है। फ्लोरिडा के तट, अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप, पूर्वी मलेशिया प्रायद्वीप एवं मध्यवर्ती प्रशांत द्वीपों पर यह अधिक विकसित रूप से पाई जाती है। दूसरी है अवरोधक प्रवाल भित्ति या परातट प्रवाल भित्ति। ऐसी प्रवाल भित्ति महाद्वीपों और द्वीपों के तट से कुछ किलोमीटर दूरी पर तट से समांतर विकसित होती हैं। चूँकि ऐसी प्रवाल भित्ति तट एवं खुले सागर के मध्य सीधे संपर्क में एवं यातायात में अवरोध पैदा करती है, इसलिए इसे परातट या अवरोधक प्रवाल भित्ति कहते हैं।
ऐसी प्रवाल भित्ति में तट एवं प्रवाल भित्ति के मध्य सकरी किंतु छिछली नहर, खाड़ी या चैनल बन जाती हैं। यह आकार में लंबी, अधिक चौड़ी व कम गहरी होती हैं। मध्यवर्ती चैनल में धीरे धीरे मूंगे व अन्य जीव एवं अवसाद का जमाव होते रहने से यह छिछली होती जाती है। इसलिए इसमें स्टीमर या जहाज़ नहीं आ जा सकते। पूर्वी ऑस्ट्रेलिया की महान अवरोधक प्रवाल भित्ति, जिसे Great Barrier Reef of Eastern Australia कहते हैं, विश्व की सबसे लंबी प्रवाल भित्ति है। इसका विस्तार 9 डिग्री से 24 डिग्री दक्षिणी अक्षांशों के मध्य 1920 किलोमीटर की लंबाई में है। ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट के उत्तरी भाग में तट से 32 से 240 किलोमीटर के मध्य की दूरी पर यह प्राय समानांतर फैली है। यह महान प्रवाल भित्ति भाटे के समय स्पष्ट दिखाई देती है। पूर्णिमा एवं अमावस्या के दीर्घ भाटे के समय इसका दृश्य बड़ा ही मनोहारी होता है, क्योंकि तब यह सागर तल के कुछ नीचे चले जाने से थोड़े समय के लिए सागर तल से दीवार की भांति उभरी हुई दिखाई देती है। ये प्रवाल भित्ति याक प्रायद्वीप के मध्य पूर्वी भाग में तट से काफ़ी निकट आकर सबसे संकरी हो गई है। यह बीच बीच में नदी मुहानों के निकट टूट भी गई है। इस प्रवाल भित्ति की बाहर की ओर कई शाखाएँ भी पाई जाती हैं। नेक्स्ट है वलयाकार प्रवाल भित्ति। इस प्रकार की प्रवाल भित्ति का विकास द्वीपों के चारों ओर घोड़े के नाल की भांति होता है। जब किसी द्वीप के अधिकांश भाग में परातट अथवा अवरोधक प्रवाल भित्ति फैल जाती है तो इसकी आकृति वलयाकार हो जाती है। महाद्वीपीय मग्न तट या महासागरों के चबूतरों पर जो उभार पाए जाते हैं, उनके चारों ओर अनेक बार घोड़े के नाल की भांति रचना का विकास होने लगता है। यह वलयाकार प्रणाली के मध्य झील या लेगून होती है। लेगून की गहराई 30 से 60 मीटर तक की हो सकती है। प्राय महासागरों के भीतर विकसित ज्वालामुखी जब सागर तल के कुछ नीचे रह जाते हैं, तब उनके चारों ओर निरंतर अवरोधक प्रवाल जो हैं वो विकसित होकर सागर तल की ओर बढ़ते जाते हैं।
इसी प्रकार से सागर तल के निकट वलयाकार प्रणाली का विकास होने लगता है। नेक्स्ट है प्रवाल द्वीप। प्रवाल द्वीप वलयाकार प्रवाल भित्ति का ही विकसित रूप है। ये दो प्रकार से विकसित होते हैं। पहला, जब किसी द्वीप के चारों ओर वलयाकार प्रवाल विकसित होते हैं तो मध्य में द्वीप होने एवं लेगून छिछली रहने से उसे प्रवाल द्वीप कह सकते हैं। दूसरे, जब वलयाकार प्रवाल भित्ति के मध्य छिछली लेगून होती है तो वो धीरे धीरे बालू प्रवाल भित्ति के टुकड़ों आदि से भरती जाती है। इससे वहाँ नवीन द्वीप बन जाता है। यहाँ पक्षी या पवन के माध्यम से वनस्पति के बीज आ सकते हैं एवं धीरे धीरे हरियाली भी पैदा हो सकती है। ऐसे द्वीप प्राय दलदली होते हैं। इनकी सागर तल से ऊंचाई बहुत कम होती है, अतः लहरें उठने पर सारा द्वीप जल से ढक जाता है। इस प्रकार के प्रवाल द्वीप निकोबार द्वीप समूह, पूर्वी ऑस्ट्रेलिया की महान अवरोधक प्रवाल भित्ति के पूर्व एवं उत्तर पूर्व में पाए जाते हैं। यहाँ पर बालू का विस्तार अधिक होता है। तो बच्चों, आज हमने प्रवाल द्वीप का अध्ययन किया। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.